तो आज हम खड़े हैं केंडोलिम बीच पे और अभी जा रहा है केंडोलिम बीच तो यहां का मार्केट और केंडोलिम बीच कैसा है अप्तूबर 2021 में वो सारी अपडेट देंगे प्लस दिखाएंगे भी कैसा अभी माहूल है यहां का और सारी चीजे घ्रघं़ जितनी भी आप दिखा देंगे क्या-क्या ओपन है हाँ और क्या-क्या ओपन नहीं हुआ है अभी, तो सारी चीजे दिखाता हुआ चलूँगा, प्लस मार्केट वगरा भी यहां का देखने को मिलेगा, केंडलिम का, तो केंडलिम बीच का, देखते हैं पहले चलके, तो यह सुबह-सुबह का टाइम है, और चीजे सारी ओपन है यहां पर लगबग, नहीं अभी तो ही थी यह, क्या रेट है इदर वाइक कार का, तो यह इदर सुबह-सुबह ओपन हो गए है, बीसेक, बीसेक नहीं रेश्ट्रो है, बीसेक तो जाके देखेंगे के इदर ओपन है के नहीं है, कितने है, कुछ चीज़ा भी ओपन नहीं हुई है, और मोसम बड़ा अच्छा हो रखा है, आज भी वनलब काफी अच्छी दूप निकली हुई है इदर की तरफ, यह देखो वाओ, प्री देखो कितने मस्त लग रहे हैं ना, ये, ये ही तो है, बस गोवा का लगी हो रहा है, और ऐसी चल लगा है नीचे नीचे, रोड पे, यहां पर आगे पार्किंग है गाड़ी की, तो पार्किंग का चार्ज यहां पर 100 रुपीच पड़ता है, तो ये इदर पा है, जहां पर ये रोड एंड होता है, वहीं सागे, तो ये सामने रोड आ गया है, यहां पर आप गाड़ी इसे पिक अप ड्रोप कर सकते हैं, आगे अलाउड नहीं है, और ये अब आगए हम 20 की तरफ, तो ये अंदर छोटा सा मार्किट बना हुआ है, यहां पर नार्यल बगएरा, नार्यल पानी, गन्ये का जूस भी मिल रहा है, और छोटे मोटी मतलब पानी की बोटल बगएर ये सब चीज़े आपको मिल जाएंग तो ये अब टैटूस के रेट है, तो ये एंटर हो चुके हैं हम, कंडलिम बीच, हां जी, अभी तो नहीं चाहिए, क्या रेट है, 200 रुपे पर बैड, 200 रुपे में दो बैड, 100 रुपीच पर बैड, यहां पर चार्जिस हैं, सन बैड के, और ये, इधर देखो कंडलिम ब बीच और रस भी है, बट अभी मॉर्निंग में थोड़ा सा कम लगेगा अपको, और ये सामने बोटिंग वगएर भी हो रहे है, इधर बोट पे, चोटे-चोटे फोर्म बने हुए है, वाँ, कंडलिम बीच पहुच गए, तो ये लगे हुए, इधर संबैट्स, और हंड़र रुपीच का एक है, मलाब टू हंड़र के दो, तो ये यहां पर प्राइज चल लाए है, कितनी देर के लिए, कितनी देर के लिए, फुल दे, पूरा दिन रुख सकते हो, परस्ता में एक दो गंटा बेटता है, एक दो गंटा कुछ टाइम ल दोड़ा इधर रसकम लग रहा है भी है न, क्योंकि सुबह भी है न, और बादल हो रखे उपर देखो, वाँ, अच्छा हो रखा है, तो ये आज सीना काफी अच्छा लग रहा है, मतलब कलर भी चेंज हो गया, और बीच भी आज अच्छा लग रहा है, क्योंकि दो दिन से बरसात नहीं हुई है, तो उसका असर है, और बहुत ही मतलब अब लग रहा है दुबारा से आ जाएगा, ओक्टोबर में ये चेंजिस अब होने वाले है, सी भी अपनी मतलब सेप में आ जाएगा, जैसा होता है इस विली, आज क्योंकि बिल्कुल भी गंदा पानी नहीं है और यहाँ पर रेतना काफी मोटा है, ये देखो, कुछ और बनवाना है आज, ये ये देखो ये, तो सी अब अच्छा लगने लगा पहले से, काफी अच्छा लग रहा है, जैली फिस है ये, तो ये देखो ये जैली फिस है, जो अक्शु को लगी थी एक बार, ओ पानी हा तो अबी इदर से निकलते हैं, और इदर अभी क्या है, बीच सैक ओपन नहीं हुए, बहुत ज़ादा, बहुत ज़ादा क्या बीच सैक ओपन नहीं है, थोड़ी गंदगी ज़ादा हो रखी है, तो ये थे हा, कंडोलिम बीच, और अभी हहाँ पे न, बीच हर्ट, बीच यहाद हो रखी है इदर कुछ मुझे लग रहा है वहाँ पर कूड़ा डालने का कुछ ऐसा वो था नहीं तो काफी को पड़ा था तो जैली फिस जो दिखाई वो जैली फिस अक्षू को लगी थी एक बारी इसी बीच पर यहाँ पर थोड़ा ध्यान से रहना तो होती तो पहल स्लख लगांक रखना जूम नजए खरीद नहीं तो देखते हैं तो अब हम केंडल म्रना संखर निकलन रहा हैं थोड़ा न्यूटन में literal in the हाँ फिर भी देख लिए समान और कुछ लेने का लाइक ठानी इतना ज्यादा डारू के लग यहां पर बहुत ज्यादा भीड रहती है बहुत ज्यादा तो यह अब देखो चहल पहलियां की शुरू हो गई हाँ शुरू हो गई अब दस बज़ गए तो दस बज़ ऐसा माहूल हो गया है और बीच साइड तो आपने देखी लिया अभी थोड़ा सा मोर्निंग टाइम में कम था मगर फिर भी अभी लोग जाकर मस्ती कर रहे थे और इसको न शायद लोकल लेंग्वेज में अपन तो है सब बूलते है कि को यहां पर लोकल लेंग्वेज में कांदोले कांदोले सब ओपन हो गया है इदर तो है ना यहां इधर सब खुल है, इधर ऐसा कुछ है नहीं कि जो मतलब तो चार प्रॉपर्टी जो बंद है, बागी सब खुल है, और अभी आगे जाएंगे तो थोड़ा सा आगे चलके, एक वाता है, बड़ा अच्छा असा था, केंडोलिम का ही है, वो केंडोलिम, हाई यह आगया, लेफ्ट साइड में, इसके सामने सबजी मंडी है, हाँ, हमने एक बार यहां से केले हुए, यहां से डाइरेक्ट रास्ता भी जाता है, एक पंजिम के लिए पतला सा, और यह इधर, फुट्बल ग्राउंड है, यहां का, बड़ा अच्छा बना हुआ है, यहां का, बड़ा अच्छा बार आने वाले हैं, बस, काफी बड़ा है कंडली मार्केट अगर आप देखो ना, और चहल पहल तो सुबह में यहाल है, तो सामका आप खुद अजिम कर सकते हो, कितना ज्यादा होगा, क्योंकि काफी चहल पहल रहती है, और नॉर्थ में बड़ा ट्रैफिक तो क काफी मिलेगा ही मिलेगा आपको, नॉर्थ में हो तो, तो यह हम पहुच चुके हैं अभी चर्च के पास, और यहां से एक रास्ता राइट की तरफ कट जाता है, और एक सीधा निकल जाएगा बागा कलंगुट की तरफ, सो गाइज, होप करते हैं, यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, इसमें हमने आपको केंडलीम दिखाया, थोड़ा मार्केट का बताया, और ओक्टॉवर में कैसी कंडिशन है, क्राउड अब आने लगा काफी, और अभी साम में और भी ज़्यादा क्राउड हो जाता ह है, यह मौनिंग टाइम में मैंने सूट किया, क्योंकि इजी हो जाता है, साम में अब होथ मुस्किल होता है, वीडियो सूट करना, गर्मी भी और उपर से फिर, महाँ पर सोर बहुत होता है, हाँ उल्ला, यह सब चीज़े, आपकी वाजी निया तो होप करते हैं, वीडियो अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी तो like, share, comment करके बताना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye